हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथ्स के वीक नंबर 15 की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है fun with give and take. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है कंप्लीट द पैटर्न. पैटर्न को कंप्लीट करिए। फर्स्ट है 310, 410 एंड 510। तो बच्चों इसमें हर बार 100 प्लस हुए हैं, तो नेक्स्ट क्या होगा 610। उसके बाद फिर से 100 प्लस करेंगे 710, उसके बाद 810। नेक्स्ट है 100, 200, 300। तो बच्चों इसमें हर बार कितने प्लस हुए 100। तो नेक्स्ट क्या होगा पैटर्न 400, उसके बाद 500 और उसके बाद 600। नेक्स्ट है 400, 350, 300। तो बच्चों इसमें हर बार कितने माइनस हुए हैं 50। तो हम 300 में से 50 माइनस करेंगे तो कितना आएगा 250। उसके बाद फिर से माइनस करेंगे 50, 200, फिर से 50 माइनस करेंगे कितना आएगा 150। नेक्स्ट है 190, 180, 170। तो बच्चों इसमें हर बार कितने माइनस हुए हैं 10 माइनस हुए हैं। तो नेक्स्ट कितना आएगा, तो बच्चों नेक्स्ट होगा 160, फिर से 10 माइनस करेंगे 150, फिर से 10 माइनस करेंगे 140। नेक्स्ट है 200, 225, 250। तो बच्चों इसमें हर बार जो है 25 प्लस हुए हैं, तो नेक्स्ट क्या होगा 275, 300, उसके बाद 325। अब है बच्चों question number two, write the number by 10 less and 10 more than the given number. बच्चों दिए गए नंबर से 10 लेस लिखने हैं और 10 मोर लिखने हैं। एग्जाम्पल गिवन, बच्चों यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है 320 से 10 लेस कितने होते हैं 310 और 10 मोर होते हैं 330। नेक्स्ट है 210 से 10 लेस कितने होते हैं 200 और 10 मोर कितने होते हैं 220। नेक्स्ट है संख्या 300, 300 से 10 लेस कितने होते हैं 290 और 300 से 10 मोर कितने होते हैं 310। नेक्स्ट है 430, 430 से 10 लेस कितने होते हैं 420 और मोर कितने होते हैं 440। नेक्स्ट है 325। बच्चों 325 से 10 लेस कितने होते हैं, इट मीन्स कम कितने होते हैं 315 और मोर कितने होते हैं 335। नेक्स्ट इज 500, 500 में 10 लेस, इट मीन्स 10 कम कितने होते हैं 490 और 10 मोर कितने होते हैं 510। Now question three, write the difference between two numbers. बच्चों यहाँ पर दो नंबर्स दिए गए हैं, उनके बीच का डिफरेंस लिखना है। एग्जाम्पल गिवन, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है 274 एंड 268, इन दोनों के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं। तो बच्चों 268 से काउंट कर लेंगे 269, 200, Seventy, two hundred seventy one, two hundred seventy two, two hundred seventy three और टू हंड्रेड सेवेंटी फोर। तो कितनी संख्याएं हो गई? सिक्स। तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे सिक्स। तो बच्चों आप बाकी भी इसी तरीके से करेंगे। नेक्स्ट है बिटवीन 129 एंड 125। तो बच्चों इन दोनों संख्याओं के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं? फोर आती हैं। नेक्स्ट है बिटवीन 162 एंड 155, इन दोनों के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं? तो बच्चों इनके बीच में आती हैं सेवन संख्याएं, या सेवन लिखेंगे। नेक्स्ट है बिटवीन 145 एंड 140, इन दोनों के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं? फाइव। नेक्स्ट है बिटवीन 262 एंड 252, तो इन दोनों के बीच में आती हैं बच्चों टेन संख्याएं। नेक्स्ट है बिटवीन 130 एंड 100, इन दोनों के बीच में बच्चों कितना अंतर है? थर्टी संख्याओं का, तीस संख्याएं आती हैं। अब है question number four, look at the pattern, pattern को देखिए and write the missing numbers, और जिसमें नंबर मिस है उन्हें लिखिए। फर्स्ट है बच्चों फाइव हंड्रेड थर्टी, यहाँ पर है फाइव हंड्रेड, तो इसमें क्या हुआ है? थर्टी माइनस हो गए। तो बच्चों हम यहाँ पर नेक्स्ट जो पैटर्न है इसमें थर्टी माइनस करके लिखेंगे। तो फाइव हंड्रेड में से हम थर्टी माइनस कर देंगे तो कितना आएगा? फोर हंड्रेड थर्टी। फिर से बच्चों इसमें से थर्टी माइनस करेंगे तो कितना आएगा? फोर हंड्रेड फोर्टी, तो यहाँ पर लिखा हुआ है। अब बच्चों फोर हंड्रेड फोर्टी में से हम थर्टी माइनस करेंगे तो कितना आएगा? Four hundred ten. अब है बच्चों नेक्स्ट, यहाँ पर बच्चों पैटर्न है वन हंड्रेड, यहाँ पर लिखा हुआ है one hundred forty, one hundred sixty, तो इसमें कितने प्लस हुए हैं? ट्वेंटी। तो बच्चों हम वन हंड्रेड में कितने प्लस करेंगे? ट्वेंटी, तो यहाँ पर क्या आएगा? One hundred twenty. अब बच्चों वन हंड्रेड सिक्सटी में कितने प्लस करेंगे? ट्वेंटी, तो कितना हो जाएगा? One hundred eighty. अब है बच्चों नेक्स्ट, यहाँ पर लिखा हुआ है थ्री हंड्रेड, फिर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो इसमें कितने प्लस हुए हैं? ट्वेंटी फाइव। तो बच्चों नेक्स्ट भी हम ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे तो कितना आएगा? थ्री हंड्रेड फिफ्टी। उसके बाद फिर से हम प्लस करेंगे ट्वेंटी फाइव तो कितना आएगा? Three hundred seventy five. बच्चों इसमें हम ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे तो कितना आना चाहिए? फोर हंड्रेड, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। अब है बच्चों life skill loss. A loss occurs when an item is sold for less than its cost. बच्चों हानि कब होती है? जब एक आइटम जो है इसकी कीमत से भी कम पर बेचा जाता है। Cost price CP, the price वह मूल्य at which the item are bought, जिस पर एक आइटम जो है खरीदा जाता है उसे कहते हैं cost price. Selling price, the price at which the item are sold, वह मूल्य जिस पर आइटम जो है बेचा जाता है। Now question is if cost price of an item is rupees eighteen, यदि एक आइटम को एटीन रुपीज़ में खरीदा गया है and its selling price is rupees fifteen और इसे पंद्रह रुपये में बेचा गया है। Then how much is the loss, तब इसमें कितनी हानि है। तो बच्चों loss equal eighteen minus fifteen, it means जिसकी कॉस्ट प्राइस है इसमें से हम इसकी सेलिंग प्राइस को माइनस कर देंगे, तो कितना आंसर आया थ्री। नेक्स्ट है a vegetable seller sold the following vegetables. एक वेजिटेबल सेलर जो है दी गई सब्जियों को उसने बेचा। The cost price and selling price are given in the table. Table में उसकी कॉस्ट प्राइस भी और सेलिंग प्राइस दोनों दी गई है। फाइंड हिज टोटल लॉस, उसका बच्चों आपको कम्प्लीटली लॉस बताना है कितना है। तो बच्चों वेजिटेबल्स हैं ऑनियन, ऑनियन की कॉस्ट प्राइस है जो उसने खरीदी है जिस मूल्य पर बारह रुपये और सेलिंग प्राइस और जिसमें उसने बेचा है आठ रुपये। ब्रिंजल खरीदा है उसने, कॉस्ट प्राइस है फिफ्टीन और सेलिंग प्राइस है ट्वेल्व। कैप्सिकम है thirteen rupees cost price and selling price is ten rupees. Now loss in onion, बच्चों उसकी ऑनियन में लॉस कितना है, ट्वेल्व में खरीदी है एट में बेच दी तो फोर रुपीज़ का है। ब्रिंजल उसने फिफ्टीन में खरीदी ट्वेल्व में बेच दी तो इसमें है तीन रुपये का लॉस। कैप्सिकम शिमला मिर्च उसने तेरह रुपये की खरीदी और दस में बेच दी तो कितने का लॉस हुआ, तीन रुपये का। टोटल लॉस कितना हुआ, फोर थ्री सेवन और थ्री टेन, इट मीन्स उसे टोटल टेन रुपीज़ का लॉस हुआ।
अब है बच्चों संस्कार शाला। If hard work is your weapon, यदि हार्डवर्क आपका हथियार है, then success will be your slave. तो बच्चों जो सफलता है वो आपके कदम चूमेगी, इट मीन्स आपकी गुलामी करेगी। नाउ फूड आइटम्स, आज बच्चों फूड आइटम है। Eat red colour food item, आज आप लाल रंग के फूड आइटम खाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि एप्पल, वाटरमेलन, तरबूज, कैरेट, गाजर, टमाटो, टमाटर, बीट रूट, चुकंदर, रेड पल्सेस, दालें। फैमिली फन टाइम गेम है कैरम या फिर ludo. Play with your family and friends, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ खेलें। Activity list the name of circular objects from your near by. बच्चों आप अपने आसपास से जो भी चीज़ें गोल हैं, इट मीन्स सर्कुलर हैं, उनके नाम की लिस्ट बनाएंगे। अब है बच्चों daily routine. Include the following habits in your daily routine. बच्चों आप अपने डेली रूटीन में दी गई हैबिट्स को शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, समय पर अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.